Delhi से अभी अभी एक खबर सामने आई है कि bjp के कार्यकर्ता लगातार असेंबली के सामने प्रोटेस्ट करते जा रहे हैं। उनका नारा यह है कि kejriwal को सीएम की कुर्सी से हटाना चाहिए और उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि उन पर लिकर केस जैसे रिलेटेड एलिगेशन लगे हुए हैं। ईडी ने कैसे उनके ऊपर जांच करके उन्हें कुछ कहे बगैर भी छोड़ दिया। वैसे आपको पूरा मामला ये बता दें कि चौदह तारीख को ईडी की तरफ से kejriwal जी के पास में एक सम्मान आया था, जिसके अंदर उन्होंने ईडी पूछताछ के लिए बुलाए थे अपने पास। उसके बाद वो सोलह तारीख को ईडी के पास गए भी थे। तकरीबन आठ घंटे चली कार्यवाही के अंदर उन्होंने बाहर आकर ये इंटरव्यू दिया कि ईडी के द्वारा पूछे गए सारे सवालों का उन्होंने जवाब दिया है, ईडी को उन्होंने संतुष्ट किया है। साथ ही ईडी ने उनका अच्छी तरीके से ख्याल भी रखा है, उन्हें किसी भी प्रकार की कोई प्रताड़ना नहीं दी है। उसके जस्ट दूसरे दिन बाद इस इंटरव्यू के हवाले से मनोज तिवारी और उनके कई सारे bjp कार्यकर्ता असेंबली के सामने खड़े हो गए और लगातार ये नारेबाजी करते जा रहे हैं कि अरविंद kejriwal को इस्तीफा देना चाहिए। ये पूरी kejriwal पार्टी लगातार लिकर जैसे स्कैम करती जा रही है और कई सारे स्कैम होंगे जो अभी तक जनता के सामने नहीं आए। मनोज तिवारी ने एनडीटीवी को इंटरव्यू देते हुए ये कहा कि सीएम kejriwal बहुत ही करप्ट आदमी है और लिकर जैसे और भी कई सारे करप्शन के अंदर इनका नाम ज़रूर होगा। ईडी कैसे इन्हें छोड़ सकती है, इनके ऊपर दोबारा से cbi जांच बिठाई जाए और इनकी दोबारा से इंक्वायरी की जाए कि ये शराब घोटाले के अंदर शामिल है कि नहीं। आपको बता दें, शराब घोटाला कथित तौर पर बताया जा रहा है। अभी एक्चुअल के अंदर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई भी बयान नहीं आया है। आगे अगर इस मामले में कुछ और अपडेट आएंगे तो आपको हमारे YouTube Channel पर ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। साथ ही bjp कार्यकर्ताओं को रोकने के लिए रैपिड फोर्स और अर्धसैनिक बल भी पुलिस की तरफ से तैनात कर दिए गए हैं। असेंबली के सामने लगातार प्रोटेस्ट को बढ़ता हुआ देख पुलिस की और भी कई सारी फोर्स को भी आगे बुलाने के लिए समन भेज दिया गया है। साथ ही अगर ये प्रोटेस्ट दंगों का रूप लेते हैं तो आर्मी की भी तैयारी बैकअप में की जा रही है। जिस तरीके से आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि जो bjp के कार्यकर्ता हैं वो पुलिस वालों के काबू में नहीं आ रहे हैं। अब आने वाला समय ही बताएगा कि किस प्रकार से इस पूरी समस्या का निवारण होगा। अगर आप में से कोई लोग शराब घोटाले के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको बता दें, दो हज़ार इक्कीस के अंदर मनीष सिसोदिया द्वारा लाए गए लिकर रिफॉर्म्स के अंदर कथित तौर पर कई सारे शराब व्यापारियों को गलत तरीके से प्रॉफिट पहुंचाने का एलिगेशन लगा हुआ है, जिसके अंदर एक सौ चौवालीस करोड़ रुपए का टोटल घोटाला सामने आ रहा है, जिसके अंदर ये बताया जा रहा है कि मनीष सिसोदिया ने उनमें से कुछ पैसे अपने पास रखे और उन्हें गोवा इलेक्शन के अंदर यूज़ में भी लिए। साथ ही आपको ये भी बता दें कि अरविंद kejriwal की सरकार के खिलाफ गोवा पुलिस के अंदर भी एक केस दर्ज है, जिसके अंदर उनको उन्नीस तारीख को पेश भी होना है। साथ ही और कई सारे एलिगेशन भी इसके ऊपर लगाए जा रहे हैं अरविंद kejriwal की सरकार के ऊपर। अभी आने वाला टाइम ही बताएगा कि किस प्रकार से kejriwal सरकार इन सबसे बाहर निकल पाएगी। साथ ही बता दें, उनकी पंजाब में भी हालत लगातार खराब होती जा रही है। अतीक अहमद केस, अतीक अहमद केस से रिलेटेड पहले भी कई सारी मुसीबतें।